दिल्ली शराब घोटाला कांड में कुछ दिन पहले ही जमानत पर बाहर आए संजय सिंह के खिलाफ में कोर्ट ने बड़ा फरमान जारी कर दिया है। कोर्ट ने दोस्तों सीधे तौर पर आदेश जारी करते हुए कहा है कि अब इन्हें किसी भी तरीके का मौका नहीं मिलेगा, तुरंत गिरफ्तारी की जाए। कोर्ट के इस बड़े आदेश के बाद में आम आदमी पार्टी में भयंकर हड़कंप मच गया है। आलम यह है कि संजय सिंह अब छिपने के लिए बिल ढूंढते हुए दिखाई दे रहे हैं कि कैसे योगी की पुलिस से बचा जाए। लेकिन कोर्ट के आदेश के बाद में संजय सिंह कितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें, लेकिन जेल जाना तो उनका अब तय हो चुका है। क्या है पूरा मामला, किस केस में केजरीवाल के लाडले संजय सिंह के खिलाफ में गिरफ्तारी का कोर्ट ने बड़ा फरमान जारी कर दिया है, इस रिपोर्ट में हम विस्तार से जानेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद और अरविंद केजरीवाल के सबसे बड़े नटवरलाल नेता संजय सिंह, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता व पूर्व विधायक अनूप संडा समेत 6 लोगों के खिलाफ में दोस्तों सुल्तानपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है। यह वारंट 23 साल पुराने मामले से जुड़ा हुआ है। दरअसल वारंट आदेश एमपी एमएलए विशेष न्यायाधीश शुभम वर्मा की कोर्ट ने जारी किया है। अब इस मामले में जो अगली सुनवाई है दरअसल वो 20 अगस्त को की जानी है। दरअसल ये मामला है नगर कोतवाली क्षेत्र के गबड़िया ओवरब्रिज के पास में, जहां पर 23 साल पहले यानी कि 19 जून 2001 को बिजली पानी सहित तमाम जन समस्याओं को लेकर के अनूप संडा, संजय सिंह सहित दर्जनों लोगों ने दरअसल प्रदर्शन किया था। इन पर आरोप है कि इन लोगों ने सड़क जाम करके पुतला फूंक करके विरोध प्रदर्शन किया था और इसी के बाद में तत्कालीन नगर कोतवाली के उपनिरीक्षक ने इन सभी के खिलाफ में केस दर्ज करवाया था। मामला दीवानी स्थित एमपी एमएलए कोर्ट में चल रहा था, जिसमें सुनवाई करते हुए कोर्ट ने आम आदमी पार्टी सांसद संजय सिंह, समाजवादी पार्टी के नेता अनूप संडा सहित 6 लोगों को 3 महीने की सजा और 1,500-1,500 रुपए जुर्माने का आदेश दिया था। इसके बाद में इन लोगों ने एमपी एमएलए की स्पेशल सेशन कोर्ट में अपील दाखिल की, जिसे कोर्ट ने सिरे से खारिज करते हुए निचली कोर्ट से हुए आदेश को बहाल रखते हुए 9 अगस्त को सभी को सरेंडर करने का आदेश दिया था। 9 अगस्त को कोर्ट के पीठासीन अधिकारी छुट्टी पर थे, लेकिन अब तक इन सभी लोगों ने कोर्ट में सरेंडर नहीं किया है, बल्कि सदन की कार्रवाई में मौजूद रहने की बात कहकर के मौका मांग रहे थे। ऐसे में आज कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई करते हुए सख्ती दिखाई और मौका देने से सीधे तौर पर इनकार कर दिया और उनकी अपील को भी निरस्त कर दिया। इसके साथ ही इन सभी के खिलाफ में गिरफ्तारी का वारंट जारी किया है, यानी कि अब अनूप संडा, संजय सिंह सहित सभी आरोपियों को कोर्ट में पेश होना होगा।
नॉन बेलेबल वारंट बताया जा रहा है ये कि इन्हें किसी भी कीमत पर बेल न दी जाए, इनकी गिरफ्तारी सुनिश्चित की गई है सुल्तानपुर की एमपी एमएलए कोर्ट की तरफ से। लेकिन यहां पर सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात क्या है, सबसे ज्यादा हैरत की बात क्या है, जरा यह भी समझ लीजिए। आप लोग समझिए कि आज से 23 साल पहले तकरीबन 2001 में संजय सिंह और समाजवादी पार्टी के नेता वहां पर विरोध प्रदर्शन करते हैं, इनके खिलाफ में यह बड़ी कार्रवाई की जाती है और उस समय इन लोगों को कोर्ट में सरेंडर करने का बड़ा फरमान जारी किया जाता है। लेकिन हैरत की बात तो देखिए, 23 साल बीत जाने के बाद भी कोर्ट इनसे सरेंडर नहीं ले सका। हमारे हिंदुस्तान के कानून के लचीलेपन की आप देखिए कि किस कदर का ये कानून है कि ये लोग वीआईपी हैं, ये पॉलिटिशियन हैं, ये राजनेता हैं, तो ये अपने हिसाब से कानून का इस्तेमाल करेंगे। कानून के लूपहोल को ढूंढ करके किस तरीके से इस पूरे के पूरे मामले को ही डीरेल कर दिया। क्या 23 साल लग गए संजय सिंह और समाजवादी पार्टी के नेताओं को सरेंडर करवाने के लिए कोर्ट में। साल 2001 का मामला है और 2024 में कोर्ट फरमान जारी करता है, नॉन बेलेबल जो वारंट है वो जारी करके इनकी गिरफ्तारी के आदेश देता है और 20 तारीख को इनको कोर्ट में पेश होने के लिए कहा जाता है। तो आप लोग समझिए कि कितनी ज्यादा ये हैरत की या फिर यूं कहें कि दुखद बात है, 23 साल पुराने मामले में आज नॉन बेलेबल वारंट जारी होता है। इतने छोटे से केस में इतने दिनों तक हमारी जो कानूनी व्यवस्था है, जो हमारी कानूनी संस्थाएं हैं, उन्होंने इतना ज़्यादा वक्त लगा दिया। और कहीं इससे थोड़ा सीरियस इशू होता तो मुझे लगता है कि इसका ठीक डबल आप जोड़ लीजिए, 23 साल इसमें हुआ, उसमें इसका ठीक डबल हो जाता। और अब संजय सिंह को जब से ये खबर मिली है कि भाई अभी अभी दिल्ली के शराब घोटाला मामले में निकल करके सामने आए हैं, दिल्ली के शराब घोटाला मामले में जब बाहर आए थे तो शेर की तरह दहाड़ रहे थे। हालांकि शेर चिड़ियाघर वाला है या जंगल वाला, ये आम आदमी पार्टी वाले बेहतर बता सकते हैं। तो जब से शराब घोटाला के मामले में बाहर आए थे तब से लगातार वो दहाड़ रहे थे, मोदी ऐसे हैं, मोदी की पुलिस ऐसी है, मोदी का जो है लोकतंत्र पर ये कुठाराघात है। अब उत्तर प्रदेश में योगी की पुलिस हथकड़ियां लेकर के, बेड़ियां लेकर के इंतजार कर रही है। संजय सिंह और आम आदमी पार्टी के जो कद्दावर नेता हैं, उनके साथ साथ समाजवादी पार्टी के जो अनूप संडा जी हैं और उनके साथ साथ और 4-5 लोगों को नॉन बेलेबल वारंट जारी किया गया है। तो अब इनकी गिरफ्तारी का बेसब्री से उत्तर प्रदेश की पुलिस इंतजार कर रही है। सबसे ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि जैसे ही कोर्ट की तरफ से यह बड़ा फरमान जारी किया जाता है, संजय सिंह बिल में छिप जाते हैं। जो चिड़ियाघर का शेर दहाड़ रहा था दिल्ली के शराब घोटाले को लेकर के manish sisodia की जमानत के बाद में, अब वो भीगी बिल्ली बनकर के, बिल्ली भी नहीं चूहा बनकर के कहीं बिल में छिप करके बैठ गए। चूंकि कोर्ट ने कह दिया है कि अब किसी भी तरीके की कोई भी रियायत नहीं दी जाएगी, कोई भी अब नरमी पेश नहीं की जाएगी, इनको तुरंत गिरफ्तार करने का बड़ा फरमान जारी किया है। इसलिए कानून की नजरों से छिपने वाले कानून के ही पहरेदार अब बिल में छिप करके बैठे हुए हैं। संजय सिंह अब आपको जो है ये बयान देते हुए नहीं दिखाई देंगे कि कैसे अरविंद केजरीवाल के खिलाफ में पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत कार्रवाई हो रही है, कैसे आम आदमी पार्टी ईडी और सीबीआई का इस्तेमाल करके आम आदमी पार्टी के जो संयोजक है अरविंद केजरीवाल, उनको घसीट करके जेल में डाला गया है। तो अब संजय सिंह खुद बिल में छिप गए हैं और अब इंतजार उनका कहां पर किया जा रहा है? अब ये दिल्ली की तिहाड़ जेल नहीं है जहां के नियम खुद दिल्ली सरकार ने बनाए हैं। अब ये उत्तर प्रदेश की जेल में डालने की बात कही जा रही है। उत्तर प्रदेश की जेल में योगी का शासन आप लोगों को अच्छी तरीके से पता है कि वहां पर ये नौटंकी नहीं चल पाएगी। एक तरीके से तिहाड़ जेल में फिर भी सेंट्रल सेल होने की वजह से काफी सारी सुविधाएं थीं, लेकिन वहां पर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के नेता और आम आदमी पार्टी के खिलाफ में जो कोर्ट ने बड़ा फरमान जारी किया है, उसकी वजह से अब संजय सिंह थर थर कांप रहे हैं। संजय सिंह को अब समझ में नहीं आ रहा है कि वो किस बिल में जाकर के छिपे हैं, इसलिए अब संजय सिंह भीगी बिल्ली बनकर के चुपचाप बैठे हुए हैं। और अब चूंकि कोर्ट का फैसला है तो कोर्ट की थोड़ी बहुत तो मान मर्यादा रखनी होगी आम आदमी पार्टी को, नहीं तो इनका अगर बस चले, और हो सकता है कि आगे वाले समय में, क्योंकि 20 अगस्त तक उनको सरेंडर करने का आदेश जारी किया गया है, तो आगे आने वाले समय में आतिशी मरलेना, चाहे सौरभ भारद्वाज हो या फिर दूसरे आम आदमी पार्टी के दूसरे जो नटवरलाल नेता हैं, वो अगर ये कहते हुए दिखाई दें कि योगी ने एमपी एमएलए कोर्ट को अपने कब्जे में ले रखा है, योगी के इशारे पर ही इस केस में दरअसल ये बड़ा फैसला सुनाया गया है। और ये भी ये लोग कहें कि अगर संजय सिंह को सरेंडर करना ही था तो 23 सालों तक कोर्ट इंतजार क्यों कर रहा है। अब यहां पर दिलचस्प बात यह है कि ये जो राजनेता होते हैं ये कानूनी दांवपेच के जरिए उनके लूपहोल को ढूंढ करके लंबे लंबे वक्त तक एक केस में बाहर बने रहते हैं। उन केस की जो फाइलें हैं वो नीचे दब जाती हैं। अब चाहे फिर यूं कह लो कि पैसे खिला दिए जाते हैं या फिर दूसरी राजनीतिक तिकड़म अपनाई जाती है ताकि इनका केस दबा रहे नीचे। जब तक कोई सटीक जज वहां पर नहीं पहुंचता है, कोई खड़तल जज नहीं पहुंचता है जो सिस्टम में पूरी तरीके से सुधार लेकर के आना चाहता हो, तब तक इन लोगों की फाइलें नीचे दबी रहती हैं, ना तो सुनवाई की जाती है ना कुछ होता है। तो संजय सिंह अब दरअसल कोर्ट की तरफ से जो बड़ा फैसला आ चुका है, तो अब संजय सिंह बहुत ज्यादा घबराए हुए हैं। और ये जब 23 सालों तक मामला दबा रहा तो खुले में सांसें ले रहे थे, लेकिन अब जब 23 साल बाद इस मामले में अरविंद केजरीवाल के लाडले संजय सिंह के खिलाफ में और अखिलेश यादव के लाडले अनूप संडा के खिलाफ में ये बड़ा फरमान जारी कर दिया है, तो अब ये लोग ये भी कहते हुए दिखाई दें कि 23 सालों तक क्या चल रहा था, क्यों वहां की अदालतें, क्यों वहां की पुलिस एकदम चुपचाप बैठी हुई थी, क्यों ठंडी पड़ी हुई थी। तो ये लोग इस तरीके के भी दरअसल सवालिया निशान खड़े कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि जब ऐसा ये लोग करेंगे तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं है, क्योंकि इन्हें पता है कि कौन से बयान, कौन से स्टेटमेंट इनकी पॉलिटिक्स को सूट करते हैं और कौन से बयानों की वजह से ये बैकफुट पर दिखाई देंगे। तो ये नाप तोल कर इनकी तरफ से बयानबाजी हमें देखने के लिए मिलेगी। और अब इंतजार है 20 अगस्त का, चूंकि कोर्ट ने सख्त लहजे में कहा है कि अब इन लोगों को किसी भी तरीके की जो है रियायत नहीं दी जाएगी। पहले भी निचली अदालत इस पूरे के पूरे मामले को दरअसल निरस्त कर चुकी है। इन लोगों ने मांग की थी कि इस मामले को खारिज कर दिया जाए, इन्हें राहत प्रदान की जाए, लेकिन निचली अदालत पहले ही इनके मामले को निरस्त कर चुकी है। और अब एमपी एमएलए की कोर्ट में 20 अगस्त को संजय सिंह और समाजवादी पार्टी के नेता अनूप संडा और उनके साथ तकरीबन 4 से 5 लोग और बताए जा रहे हैं, उनकी किस्मत का जो फैसला है वो 20 अगस्त को होगा। क्या संजय सिंह गिरफ्तार करके तिहाड़ जेल से बाहर निकले सीधे उत्तर प्रदेश की सुल्तानपुर जेल में जाएंगे, या फिर इन्हें कोर्ट्स में दरअसल इस मामले को लेकर के कोई राहत मिल सकती है। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण पर जो कोर्ट ने बड़ा फरमान जारी किया है संजय सिंह के खिलाफ में, इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।